हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, बैंकिंग सेक्टर का लीडर है HDFC bank. अगर मैं प्राइवेट इंडस्ट्री की बात करूं तो सबसे तेज़ी से जो आगे बढ़ रहा है, जो ग्रो कर रहा है, वो HDFC bank है। ठीक है, स्टॉक का प्राइस आप देख सकते हो, आज के दिन भी गिरावट दिख रही है। लेकिन दोस्तों ये कंपनी है क्या करती है, जब दोस्तों अपना क्यू नंबर शो करती है, मतलब क्वार्टरली अर्निंग शो करती है, उससे कुछ समय पहले कंपनियां कुछ आंकड़े प्रोवाइड करती है उनके अनुमान से। ठीक है, रेवेन्यू ग्रोथ प्रोवाइड कर दिया या कासा जो रहता है वो प्रोवाइड कर दिया, ये सब चीज़ प्रोवाइड करके एक अंदाज़ा हमारे सामने रख देती है कि हमारा जैसे कि नंबर किस प्रकार से आ सकता है। अब इसी घड़ी में अभी देखिए अप्रैल मई जून ये तीनों महीने ख़त्म हो चुके हैं, तो मतलब क्यू वन का जो नंबर है फाइनेंशियल ईयर 2023 का वो आने वाला है। तो इससे पहले यहाँ पर HDFC bank ने अभी अपने क्यू वन के नंबर शो किए हैं, मतलब कुछ आंकड़े शो किए हैं, तो हम अनुमान लगा सकते हैं कि कंपनी का क्यू वन का नंबर किस प्रकार से आ सकता है। ठीक है, और उसी के अकॉर्डिंग देखें तो आप देख सकते हो तीन सौ पचास रुपये के आसपास स्टॉक घूम रहा है। ठीक है, अभी मार्केट ओपन है और अगर हम देखें कि आज की शुरुआत कंपनी की एक सौ सॉरी तेरह सौ पचपन रुपये पैंसठ पैसे से हुई थी। ठीक है, प्रीवियस क्लोज था, बड़ा शानदार गैप ऑफ ओपनिंग लिया, तेरह सौ चौंसठ रुपये हाई लगाया तेरह सौ उन्यासी रुपये पैंतीस पैसे और लो लगाया तेरह सौ इक्यावन रुपये साठ पैसे। ये इंट्राडे का परफॉर्मेंस। उसके साथ ही देखेंगे स्टॉक का बावन बिक का हाई जो हमें देखने को मिलता है सत्रह सौ इक्कीस रुपये के आसपास का, और बावन बिक का लो है बारह सौ इकहत्तर रुपये का, मतलब ऑलमोस्ट अस्सी पॉइंट स्टॉक है ना अपने बावन बिक के लो के पास है। ठीक है, मतलब अस्सी पॉइंट ज़्यादा दूर नहीं है। पाँच दिन की अगर हम बात करें तो स्टॉक में पाँच दिन में तेज़ी दिख रही है एक सवा परसेंट की। एक महीने में अभी आप देख सकते हो करीबन पौने दो परसेंट तक की गिरावट है। छः महीने में आप देख सकते हो साढ़े तेरह परसेंट की गिरावट है दोस्तों। एक साल की अगर मैं बात करता हूं तो साढ़े नौ परसेंट की गिरावट है। पाँच साल की अगर मैं बात करता हूं तो पाँच साल में बासठ परसेंट का रिटर्न दिया है। और ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूं तो दोस्तों ये कंपनी, ये बैंक मार्केट में काफ़ी पुराने समय से लिस्टेड है। ठीक है, लगभग साढ़े चौबीस हज़ार परसेंट का रिटर्न इसने अपने शेयर होल्डर को दिया है। मतलब दोस्तों जिस प्रकार से बैंक का नाम है, ठीक है, जिस प्रकार से बैंक का काम है, उस प्रकार से ही दोस्तों HDFC bank का रिटर्न भी हमें देखने को मिलता है। तो हमारे लिए ये बहुत अच्छी बात है। अब देखते हैं कि कंपनी ने अपने क्यू वन के नंबर के आंकड़े किस प्रकार से हमें दिखाए हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम कंपनी की ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर आ चुके हैं। ये एनएससी बीएसई दोनों को सौंप दिया है इन्होंने, ठीक है। तो देखिए जुलाई फोर मतलब ये कल की डेट में, मतलब कल लेट इवनिंग इन्होंने यहाँ पर एक्सचेंज को प्रोवाइड कर दिया था और डिस्क्लोज़र प्रोवाइड किया है दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से जो पॉइंट है वो हम कवर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनी का दोस्तों जो मेन ग्रोथ रहेगा इस क्यू में, ठीक है, उसमें सालाना तौर पे दोस्तों लगभग साढ़े इक्कीस परसेंट की ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी, ठीक है। ये बहुत बढ़िया बात है। और उसके साथ ही मार्च क्यू से भी अगर कंपेयर करेंगे, ठीक है, मतलब क्यू ऑन क्यू बेसिस पे, तो वहाँ पर भी कंपनी को करीबन ऑलमोस्ट दो परसेंट की ग्रोथ देखने को मिलेगी। सालाना तौर पे साढ़े इक्कीस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिलेगी, ठीक है। उसके साथ ही मंथ मतलब क्यू ऑन क्यू बेसिस पे दो परसेंट के आसपास की, ठीक है, ये बहुत अच्छा नंबर है। उसके साथ ही देखेंगे लोन ग्रोथ, कंपनी के लोन ग्रोथ की अगर हम बात करें तो कंपनी का जो लोन ग्रोथ है वो सालाना तौर पे वो भी साढ़े इक्कीस परसेंट ग्रोथ होगा, ठीक है। और क्यू ऑन क्यू बेसिस पे पाँच परसेंट उसमें ग्रोथ आएगी, ठीक है। और commercial and rural banking loan जो ग्रोथ रहता है, ठीक है, उसमें उनतीस परसेंट का जंप आ रहा है, ठीक है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और क्यू ऑन क्यू बेसिस पे तीन परसेंट का जंप है, ठीक है। उसके बाद कॉरपोरेट और अदर और जो लोन रहता है, ठीक है, उसमें कंपनी को साढ़े पंद्रह परसेंट का ग्रोथ है और ठीक है, ये बहुत अच्छी बात हमें देखने को मिल रही है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और क्यू ऑन क्यू बेसिस पे जो है वो लेवल सिमिलर है, मतलब बराबर ही रहेगा। तो देखा जाए ना तो जो लोन ग्रोथ है वो भी बहुत अच्छी, मतलब जितने भी डिपार्टमेंट है इनके लोन ग्रोथ के, मतलब अलग-अलग सेगमेंट में लोन दिया जाता है, ठीक है, सभी में दोस्तों कंपनी का सालाना तौर पे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है और क्यू ऑन क्यू बेसिस पे भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। इस आंकड़े को देख के हम ये समझ सकते हैं कि कंपनी का जो नंबर है वो बहुत अच्छा आएगा। अगर दोस्तों H D F C bank बहुत अच्छा अगर नंबर शो कर देती है तो जितनी भी इसके नीचे बैंक है, ठीक है, वो सब भी बहुत बढ़िया नंबर शो करेगी, ठीक है। उसके साथ ही जो बैंकिंग सेक्टर सबसे ज़्यादा अभी प्रेशर में हमें देखने को मिल रहा है, उसके ऊपर से करीबन करीबन 50% से 70% का जो प्रेशर है, ठीक है, वो क्यू वन का जो नंबर है वो कम कर देगा। क्योंकि दोस्तों बड़ी-बड़ी कंपनियां दोस्तों है प्राइवेट बैंक में, ठीक है, आपको सबको एक-एक करके पता है, ठीक है, जैसे कि H D F C, I C, Kotak Mahindra, IndusInd bank और बहुत सारी ऐसी बैंक है, ठीक है। सेकंड पॉइंट में देखते हैं डिपॉजिटरी, जो डिपॉजिटरी ग्रोथ है कंपनी की, मतलब बैंक की, ठीक है, उसमें भी दोस्तों 19.3% की ग्रोथ है, 19.3% की सालाना तौर पे, ठीक है। और उसके साथ ही मार्च का यहाँ पर अपडेट है, मार्च क्वार्टर का, उसमें भी लगभग 2.9% की ग्रोथ है। डिपॉजिटरी में सालाना तौर पे भी बहुत अच्छी ग्रोथ है और मार्च क्वार्टर से कंपेयर कर रहे हैं उसमें भी बहुत अच्छी ग्रोथ है। रिटेल डिपॉजिटरी ग्रोथ की अगर हम बात करें, ठीक है, तो साढ़े अट्ठारह परसेंट की ग्रोथ है दोस्तों, ठीक है, सालाना तौर पे। और मार्च क्यू को अगर कंपेयर करें तो वहाँ पर साढ़े तीन परसेंट की ग्रोथ है, ठीक है। और होलसेल और डिपॉजिटरी ग्रोथ की अगर हम बात करें तो ईयरली बेसिस पे साढ़े बाईस परसेंट की ग्रोथ है, ठीक है। और मार्च क्यू को अगर कंपेयर करें तो आधे परसेंट की ग्रोथ है, ठीक है। उसके साथ ही S C A, S C A जिसे हम कासा बोलते हैं, ठीक है, कासा डिपॉजिटरी जो मेन रहता है कंपनी का, ठीक है, उसमें भी दोस्तों 20% की ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। आ, उसके साथ ही अगर हम देखें मार्च नंबर, तो मार्च नंबर में भी करीबन 2.2% की ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छा ये पूरा जो नंबर है कंपनी का वो हमें देखने को मिल रहा है। तो इस आंकड़े को समझ के तो अब यही लग रहा है कि जो H D F C bank है वो बहुत ही शानदार अपना क्यू वन का नंबर शो करने जा रही है। उसके साथ ही एन एस सी और बी एस सी ने दोस्तों H D F C bank और एच डी एफ सी का जो मर्जर है, ठीक है, उनको अप्रूवल दे दिया है, ठीक है। तो अब इन दोनों का मतलब जितनी जल्दी हो सके, ठीक है, इन दोनों को क्या किया जाएगा, मर्ज करने की कोशिश की जाएगी। जब ये दोनों कंपनियां मर्ज हो जाएगी, ठीक है, तो दोनों कंपनियों का बिजनेस मिल जाएगा, मार्केट कैप मिल जाएगा, तो ये कंपनी दोस्तों एक अलग ही नई ऊंचाई पे चले जाएगी, ठीक है। तो बहुत अच्छा हमें परफॉर्मेंस इनका आगे भी देखने को मिलेगा। और रिटर्न तो आपने देख ही लिया है, कंपनी ने अपना क्यू वन का नंबर भी जहाँ तक कि लगभग सेवेंटी फाइव से एट्टी परसेंट तक दिखा दिया है। अब मेन रेवेन्यू आना बाकी है, जैसा ही आएगा वो हम आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे। आप थोड़ा सा टेक्निकल एनालिसिस भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों H D F C bank का चार्ट पैटर्न ओपन किया है और डेली कैंडल मैंने आप लोगों के सामने लगाया हुआ है। तो यहाँ पर अभी देखेंगे तो अभी बहुत ही बढ़िया, जैसे कि, अ, जिस ये जो तेरह सौ रुपये का लेवल है ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल अभी बना हुआ है, क्योंकि मार्च में भी इसी पे लो लगाया था, ठीक है, इसी लेवल पे यहाँ पर भी काफ़ी समय तक टाइम बिताया था। और यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो स्टॉक ने सपोर्ट बनाने के बाद ऊपर गया था। अब देखिए मतलब अभी एक रेंज में काफ़ी समय से स्टॉक घूम रहा है, जैसे यहाँ पर उसने एंट्री ले ली थी, उसके बाद से दोस्तों उसने इसी रेंज में काफ़ी ज़्यादा समय बिता दिया, मतलब मिड अप्रैल में ये आ गया था यहाँ पर, मिड अप्रैल में, ठीक है। तो मई मान लो पूरा, जून पूरा हो चुका है, ठीक है, और मिड अप्रैल मान लीजिए, मतलब ढाई ढाई पौने तीन महीने हो चुके हैं जब से स्टॉक दोस्तों ये सौ रुपये की रेंज में ही घूम रहा है, ठीक है। मतलब दोस्तों चौदह सौ रुपये का जो लेवल है वो भी इसको यहाँ पर ब्रेक करने में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। क्यों? यहाँ पर स्टॉक आता है, ठीक है, और यहाँ पर सेलर एक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है, और यहाँ पर आता है और बायर एक्टिवेट हो जाते हैं, ऊपर लेके जाते हैं, फिर सेलर एक्टिवेट होते हैं, ठीक है, फिर दोस्तों नीचे आता है, फिर बायर एक्टिवेट होते हैं, फिर यहाँ पर जाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर आएगा ना तो ये देखने वाली बात होगी कि इस बार सेलर एक्टिवेट हो रहे हैं या नहीं, ठीक है। उसके साथ ही अगर देखते हैं, मान लीजिए तेरह सौ रुपये का लेवल अगर गलती से नीचे के साइड में ब्रेक भी हो जाता है, प्रेशर मार्केट में काफ़ी ज़्यादा आता है, स्टॉक के ऊपर भी अगर आ जाता है, तो यहाँ पर प्रीवियस में देखते हैं कि तेरह सौ रुपये के लेवल के नीचे कहाँ पर हमें कुछ सपोर्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ से तो ब्रेक हुआ लेवल, ठीक है, तेरह सौ रुपये का। उसके बाद देखिए एक रेंज हमें देखने को मिल रही है बारह सौ रुपये की, ठीक है, एक देखने को मिल रही है साढ़े ग्यारह सौ रुपये की, ठीक है, और एक यहाँ पर देखने को मिल रही है सबसे बड़ी जो है दोस्तों एक हज़ार पचास रुपये की, ठीक है। ये देखिए ये भी एक रेंज बाउंड है, जैसे कि यहाँ पर भी आप अगर देखेंगे ना तो स्टॉक ने यहाँ पर एंट्री ले ली थी, मतलब मिड मतलब एंड जून में, एंड जून में ले ली थी। उसके बाद जुलाई, ठीक है, जुलाई, जून जुलाई, फिर अगस्त पूरा बिताया, सितंबर भी पूरा बिताया, ठीक है, और अक्टूबर स्टार्टिंग में उसने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, ठीक है, मतलब एक महीना पूरा, दो महीना पूरा, तीन महीना पूरा, और लगभग लगभग साढ़े तीन महीने इसने एक ही जगह पे, मतलब एक हज़ार पचास से ग्यारह सौ पचास रुपये के बीच में समय बिताया, ठीक है, फिर जाके एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया, ठीक। तो अगर मान लीजिए वो लेवल अगर ब्रेक होता भी है तेरह सौ रुपये का, तो हम एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि साढ़े ग्यारह सौ रुपये से लेके एक हज़ार पचास रुपये के लेवल के बीच में H D F C bank का स्टॉक आ सकता है, क्योंकि ओरिजिनल मोमेंट इसका यहीं पर देखने को मिल रहा है। बाकी दोस्तों अभी तो सबको फोकस यही करना चाहिए कि स्टॉक का जो चौदह सौ रुपये का जो लेवल है, ठीक है, वो किस बेसिस पे यहाँ पर ब्रेक हो रहा है, वॉल्यूम उसको मिल रहा है या नहीं, क्योंकि दोस्तों काफ़ी बार स्टॉक की वहीं से पिटाई हो चुकी है। तो ये थर्ड टाइम होगा जब स्टॉक चौदह सौ रुपये का लेवल टेस्ट करेगा, ठीक। तो चौदह सौ रुपये का लेवल जैसे ब्रेक होगा स्टॉक में कुछ ना कुछ दम हमें देखने को मिलेगा। उसके बाद वो क्या अगला लेवल बनाता है वो हम आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो चैनल से बने रहिएगा दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार के आप लोगों के लिए बेहतरीन अपडेट, स्टॉक, इंट्राडे की टिप्स, बैंक निफ्टी के लेवल इस चैनल पे आप लोगों तक आते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।